आपकी स्किन से काली मैल की परत को हटाने के लिए, स्किन पर जो भी पिंपल्स हो गए हैं, उनके दाग धब्बे हो गए हैं, उन्हें रिमूव करने के लिए, साथ ही सनटैन को, ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स को, डेड सेल्स को रिमूव करने के लिए, चेहरे पर चमक लाने के लिए दो स्टेप आपको फॉलो करने हैं। तो फर्स्ट स्टेप में आपको लेना है एक से डेढ़ चम्मच टमाटर का रस। तो इस तरीके से टमाटर को काट कर हाथों से दबाकर ऐसे रस निकाल लें। और अब आपको एक कॉटन बॉल लेनी है, इस टमाटर के रस में कॉटन बॉल को डिप करना है और फिर आपको अपनी स्किन को बहुत ही अच्छे से क्लीन करना है। देखिए, आपके चेहरे पर जमा गंदगी, black heads, white head, dead cell तो इससे निकल ही जाएंगे, साथ ही में आपके चेहरे पर चमक आएगी। टमाटर में विटामिन सी पाया जाता है जो आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से क्लीन करता है। तो आपको इस तरीके से टमाटर के रस से अपनी स्किन को क्लीन करना है। आपको अपने फेस और नेक को बहुत अच्छे से क्लीन करना है। इस तरह लगभग दो मिनट तक आपको टमाटर के रस से अपनी स्किन को ऐसे क्लीन कर लेना है और उसके बाद इसे धोकर साफ़ कर लें। अब यहाँ हम एक फेस पैक बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने लिया है एक चम्मच बेसन। बेसन आपकी स्किन से एजिंग के साइन को रिमूव करता है, स्किन में कसावट लाता है, कलर को फेयर करता है। इसमें आधा चम्मच आप डाल देंगे चीनी। चीनी बहुत ही अच्छा स्क्रब होती है, ये डेड सेल्स को रिमूव करेगा, आपकी स्किन के जो पोर्स हैं उन्हें क्लीन करेगा। चीनी अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो इसकी जगह आप शहद ले लें थोड़ा सा। अब यहाँ पर आधा चम्मच मैंने लिया है ऑरेंज पील पाउडर। ये भी विटामिन सी से भरपूर होता है, बहुत ही अच्छा है, स्किन पर चमक लाएगा। ये जो ऑरेंज पील पाउडर है ये मैंने संतरे के छिलकों को घर में ही सुखाकर पीस कर तैयार किया है। इसे आप चाहें तो मार्केट वाला ऑरेंज पील पाउडर ले सकते हैं। अब यहाँ पर आधा चम्मच लिया है एलोवेरा जेल। आप फ्रेश या रेडीमेड कोई सा भी एलोवेरा जेल ले सकते हैं। एलोवेरा जेल स्किन में फ्रेशनेस बनाए रखता है, स्किन को सॉफ्ट बनाता है, स्किन पे जो jhuriyan झाइयाँ होती हैं उन्हें रिमूव करता है, स्किन को फेयर बनाता है, स्किन पर शाइन लाता है। अब आप इसमें डाल देंगे गुलाब जल और बहुत ही अच्छे तरीके से आप सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। देखिए, कुछ लोगों की स्किन जो है वो बेसन के इस्तेमाल से हल्की सी ड्राई हो जाती है, तो जब आप इसमें एलोवेरा जेल डालेंगे तो वो ड्राइनेस आपकी स्किन पर नहीं आएगी। स्किन बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज रहेगी, स्किन पर ग्लो आएगा। तो बहुत अच्छी तरह इसे मिक्स कर लें। ज़रूरत हो तो थोड़ा सा गुलाब जल और ऐड करें। तो इस तरीके से आपको ये पैक बनाकर कर लेना है तैयार। अब आपको ये फेस पैक अपने फेस पर कैसे लगाना है वो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले आप इसे दो मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे, तब आप इसे अपनी स्किन पर लगाएंगे। तो आपको अपने स्किन पर इसे लगाना है और हल्के हाथों से मसाज करती जानी है। मसाज करना बहुत ही ज़रूरी है ताकि से आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो इम्प्रूव हो और स्किन पर चमक आए। आपकी स्किन पर जो भी सनटैन है, जो भी काले दाग धब्बे हैं, पिंपल्स के निशान हैं, जो भी निशान है वो सब दूर हो जाएंगे।
आपकी स्किन बहुत ही यंग और glowing हो जाएगी। इस तरीके से आपको कम से कम पाँच से सात मिनट तक मसाज करनी है। उसके बाद आप क्या करेंगे, इसे ऐसे ही अपनी स्किन पर छोड़ेंगे। एक मोटी सी लेयर आप इसकी लगा लेंगे और कम से कम दस मिनट के लिए अपनी स्किन पर ऐसे ही छोड़ देंगे और उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से धोकर इसे क्लीन कर लेंगे। अब बात आती है जिन लोगों को टमाटर सूट नहीं करता वो क्या लें, तो टमाटर की जगह आप नींबू का रस ले सकते हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और जिन्हें बेसन सूट नहीं करता वो इसकी जगह चावल का आटा या मसूर दाल का आटा ले सकते हैं। ठीक है, अब आपको अपने फेस को धोने के बाद थोड़ा सा एलोवेरा जेल लेकर अपने फेस पर दो तीन मिनट तक मसाज करनी है। वीक में दो बार ये स्टेप आपको ज़रूर फॉलो करने हैं। रेमेडी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर ज़रूर क्लिक करें।